हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको बताऊंगा हैदराबादी स्टाइल chicken dum biryani कैसे बनाई जाती है। ये biryani खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है और आज के बाद आप इस biryani को घर पर ईजिली बना पाएंगे, क्योंकि बहुत ही आसान तरीका आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले आप चिकन देखिए, इस biryani को ना कच्चे चिकन में बना के तैयार किया जाता है, पहले चिकन को पकाया नहीं जाता है। तो अगर आप सीखना चाहते हैं मेरे बताए हुए स्टेप्स को फॉलो कीजिए, आपकी biryani बहुत ही ज़बरदस्त बनेगी। सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक किलो तीन सौ ग्राम चिकन लिया है। चिकन को आपने अच्छी तरह से धो लेना है। धोने के बाद आप उसी बर्तन में डाल दीजिए चिकन को जिसमें आपने chicken biryani बनानी है। और इसके बाद आपने चिकन को मैरिनेट करना है। तो मैरिनेट करने के लिए सबसे पहले आप इसमें नमक ऐड कीजिए, डेढ़ छोटे चम्मच देखिए मैंने इसमें नमक ऐड किया है। इसके बाद आपने इसमें देगी मिर्च पाउडर है, कश्मीरी मिर्च पाउडर ऐड करना है। तो डेढ़ चम्मच मैंने इसमें कश्मीरी मिर्च पाउडर ऐड कर दिया है। इससे biryani स्पाइसी भी हो जाएगी और कलर भी अच्छा आएगा। बिल्कुल थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, वैसे हल्दी पाउडर का यूज़ यहाँ पे नहीं किया जाता है। और एक चम्मच आपने धनिया पाउडर, आधा चम्मच आपने इसमें जीरा पाउडर ऐड करना है। और साथ में इसमें ब्राउन प्याज ऐड करेंगे, इसे बरिस्ता बोलते हैं। अगर आपको ब्राउन प्याज करना नहीं आता है, वीडियो चैनल के ऊपर अपलोड है, आप उसको देख के सीख सकते हैं कैसे ब्राउन प्याज बनाना होता है। इसके साथ में पाँच से छः आपने हरी मिर्च ऐड करनी है, दो से तीन टुकड़े आप इसमें दालचीनी ऐड कर दीजिए, दो से तीन आपने छोटी इलायची ऐड करनी है इसमें, और चार से पाँच आपने इसमें लौंग ऐड करने हैं। बस ये तीन स्पाइसेस आपने खड़े मसालों में डाल देने इसमें। एक छोटा चम्मच आप इसमें garam masala पाउडर या biryani masala पाउडर डाल दीजिए। थोड़ा सा आपने इसमें मिंट ऐड करना है, अच्छी तरह से पुदीने को धो लेना है। थोड़ा सा इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे और इसके साथ में आपने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना है। तो दो छोटे चम्मच भर के आप इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दीजिए। साथ में हम इसमें दही ऐड करेंगे। तो एक किलो तीन सौ ग्राम मैंने चिकन लिया है, दो सौ ग्राम यहाँ पे मैं दही का यूज़ कर रहा हूँ। दही आपकी थोड़ी खट्टी हो तो चलेगी। यहाँ पे अच्छी तरह से चिकन को मिर्च मसालों के और दही के साथ में मैरिनेट कर लीजिए, अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। और इसके बाद आपने ना चिकन को कम से कम आधे घंटे तक इसी मैरिनेशन में छोड़ देना है, ताकि नमक मिर्च मसालों का टेस्ट अच्छी तरह से चिकन के अंदर तक चला जाए। और इसके साथ में हम इसमें थोड़ा सा नींबू का रस ऐड करेंगे। तो एक नींबू देखिए मैंने इसमें निचोड़ दिया है, क्योंकि मैंने फ्रेश दही का यूज़ किया था तो उसमें खट्टा टेस्ट कम था और थोड़ा सा कलर कम लग रहा है मुझे biryani के मसाले में। तो इसमें मैंने देखिए एक चम्मच देगी मिर्च का और ऐड कर दिया है। इसके साथ में दो बड़े चम्मच हम इसमें desi ghee ऐड करेंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं इनको भी। अब आपने ना जब इसमें घी या ऑयल डाल दिया हो तो हाथ का यूज़ नहीं करना है, क्योंकि हाथ से ना ऑयल चिपकना शुरू हो जाता है। और इसके बाद चिकन को कम से कम तीस मिनट तक छोड़ दीजिए इसी मैरिनेशन में। और यहाँ पे मैंने चावल लिए, बासमती लॉन्ग ग्रेन चावलों का मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। और चावलों को आपने अच्छी तरह से धो लेना है ताकि चावलों के बाहर से डस्ट वगैरह लगी हो ना वो अच्छी तरह से निकल जाए। तो कम से कम दो से तीन पानी से चावलों को धो लीजिए और ज़्यादा ज़ोर से मैश नहीं करना है। बासमती चावल होते हैं, मैश करके धोएंगे ना वो टूटना शुरू हो जाते हैं। तो ये देखिए अच्छी तरह से चावलों को धो लिया है। धोने के बाद आप biryani बनाने के लिए चावल बनाते हैं ना, कम से कम आधे घंटे तक आपने इनको भिगो के रखना होता है। भिगोने से चावलों में अच्छी वाइडनेस आती है और अच्छी लेंथ भी आती है, तो इनको भीगने दीजिए। और के देखिए यहाँ पे मैंने एक बर्तन में चावल बनाने के लिए पानी रख लिया है। सबसे पहले आपने इसमें नमक ऐड करना है। तो कितना नमक डालना है, एक किलो मैं चावल बना रहा हूँ, कम से कम चार छोटे चम्मच आप इसमें भर के नमक ऐड कर दीजिए। पाँच से छः आपने इसमें लौंग ऐड करने हैं, साथ में दो बड़ी इलायची ऐड करनी है, दो तेज़पत्ता ऐड कर देते हैं। इसके साथ में आपने इसमें जावित्री ऐड करनी है, दो पीस देखिए मैंने जावित्री के भी डाले इसमें, और दो छोटी इलायची ऐड करेंगे। साथ में आपने इसमें चार से पाँच टुकड़े दालचीनी के ऐड करने हैं। एक छोटा चम्मच आप इसमें शाही जीरा ऐड कर दीजिए। अब इन मसालों को आपने ना पानी के साथ कम से कम पाँच से सात मिनट तक पकने देना है ताकि मसालों का फ्लेवर पानी में आ जाए। और के देखिए आधा घंटा मैंने चावलों को भिगो के रखा था। उबलते हुए पानी में अपने चावलों को भी डाल देना है यहाँ पे। और अब आपने गैस की फ्लेम हाई करनी है ताकि जल्दी से यहाँ पे बॉयल आ जाए। और एक बार चावलों को अच्छे से ना पलटे से हिला भी दीजिए ताकि गर्म पानी में जो चावल डालें उनमें लम्स ना बने और चावल जो है पतीले के नीचे ना चिपके। अब आपको चावल बनाने की टाइमिंग दिखाता हूँ। देखिए थर्टी नाइन हुए हैं। आपने चावलों को ना सात मिनट तक यहाँ पे बॉयल करना है। पहले हाई फ्लेम में बॉयल कीजिए, उसके बाद आपने गैस की फ्लेम ना मीडियम कर देनी है जैसे बॉयल आ जाएगा यहाँ पे। और मीडियम फ्लेम में इनको सात मिनट तक पकाना है। और एक बात, आपने चावल बनाने के लिए ना नमक बराबर डालना होता है। चावलों के अंदर बॉयल करते टाइम नमक का अच्छा टेस्ट आना चाहिए, नहीं तो biryani ना खाने में फीकी फीकी लगती है। तो यहाँ पे मुझे चावलों को पकाते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं और के देखिए लेंथ भी यहाँ पे आ चुकी है, बट अभी ना चावल टूट रहे हैं तो इनको थोड़ा सा और पकने देते हैं। और इसके बाद दिखाता हूँ टाइमिंग। यहाँ पे मुझे चावलों को पकाते हुए छः मिनट हो चुके हैं। अब इसके बाद एक मिनट तक इनको और पकने दीजिए। मैंने आपको सात मिनट का टाइम बताया था ना, तो पहली लेयर जो आपने डालनी है वो सात मिनट में डालनी है। थोड़ा सा गर्म गर्म चावलों का आपने पानी डाल देना है चिकन के ऊपर। तो एक कप में यहाँ पे मैंने गर्म गर्म चावलों का पानी डाल दिया है और पानी मैंने तो डाला है क्योंकि अभी चिकन पकेगा तो कच्चा चिकन जब आप पकाएंगे ना तो थोड़ा सा पानी डालना ज़रूरी होता है इसमें। और इसके ऊपर आपने ना चावलों की लेयर लगा देनी है और चावलों को इस तरह से थोड़ा थोड़ा बिखेर दीजिए। पहली लेयर के जो चावल होते हैं ना थोड़े से कच्चे रखने पड़ते हैं क्योंकि चिकन के अंदर भी मॉइस्चर रहता है, तो उस मॉइस्चर जो नीचे वाले चावल रहते हैं ना वो अच्छी तरह से पक जाते हैं। तो ये देखिए इस तरह से इन चावलों को आप ना बिखेर दीजिए यहाँ पे। अब दूसरी लेयर कब आपने इसमें डालनी है, आठ मिनट के बाद आपने दूसरी लेयर डाल देनी है, ठीक है। आठ मिनट में जो चावल है ना वो अस्सी से नब्बे परसेंट के बीच में पक जाते हैं। और इसके बाद देखिए टाइम देख लीजिए, यहाँ पे मुझे आठ मिनट हो चुके थे ना। और इसके बाद जितने भी बचे हुए चावल हैं आपने तीसरी लेयर में डाल देने हैं यहाँ पे। और इसको इन चावलों को ना अच्छी तरह से चारों तरफ आप बिखेर दीजिए ताकि नीचे वाले जो चावल है ना वो अच्छी तरह से कवर हो जाएं। ऊपर के चावल लगभग यहाँ पे हमारे पूरी तरह से पक चुके हैं जो हम तीसरी लेयर में चावल डालते हैं। और इसके बाद आपने इसके ऊपर थोड़ा सा ना केवड़ा वाटर डालना है। अब आपने ना जल्दी जल्दी काम करना है क्योंकि अभी हमारे चावल अगर ठंडे हो गए ना तो इनको गर्म होने में टाइम लगेगा। थोड़ा सा आप इसके ऊपर केसर डाल दीजिए, पानी में भिगो के रखिए केसर को।
और इसके बाद आपने इसके ऊपर थोड़ा सा ना ब्राउन प्याज ऐड करना है, थोड़ा सा देसी घी डालना चाहे ना ऊपर से आप थोड़ा सा देसी घी भी डाल सकते हैं, उससे क्या होता है चावल ना चिपकते नहीं आपस में। और जल्दी से आप इसके ऊपर ना दम लगा दीजिए। तो यहाँ पे मैं फॉइल पेपर का यूज़ कर रहा हूँ दम लगाने के लिए। आप आटे से कवर कीजिए, ऊपर इसके ढक्कन लगा सकते हैं दम लगाने के लिए। तो ये देखिए दोनों साइड मैंने फॉइल पेपर लगा दिया है। इसके बाद हल्का सा ना आपने इसके ऊपर पानी स्प्रिंकल करना है ताकि जो फॉइल पेपर है ना अच्छी तरह से आपस में चिपक जाए। इससे क्या होगा, स्टीम बाहर नहीं निकलेगी। और इसके ऊपर आपने ना ढक्कन रख देना है अगर ढक्कन है आपके पास, और इसको पकने दीजिए। पहले तो आपने ना दो से तीन मिनट तक आपने हाई फ्लेम में पकाना है। क्यों? क्योंकि चिकन अभी ठंडा है, चिकन को गर्म होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो कम से कम तीन मिनट तक आप इसको हाई फ्लेम में पकाइए। और उसके बाद आपने ना गैस की फ्लेम यहाँ पे मीडियम टू लो कर देनी है। तो ओके देखिए biryani के अंदर अच्छी तरह से स्टीम बन चुकी है, फॉइल पेपर ऊपर को फूलना भी शुरू हो चुका है। और अब आपको गैस की फ्लेम दिखाता हूँ। इतनी फ्लेम में आपने इसको ना पकने देना है। और एक बात, आप यहाँ पे तवे का यूज़ करना चाहें दम लगाने के लिए तवे का यूज़ आप कर सकते हैं। मैंने जो यहाँ पे लगन का यूज़ किया थोड़ी सी मोटी है, तो यहाँ पे तवे का यूज़ मैंने नहीं किया है। और 20 मिनट तक आपने ना biryani को पकने देना है। 20 मिनट हो चुके हैं biryani को पकते हुए। इसके बाद इसका ना ढक्कन हटाते हैं और देखिए फॉइल पेपर भी आपने इसके ऊपर से हटा देना है। तो 20 मिनट में चिकन अच्छी तरह से पक जाता है और छोटे छोटे पीसेस करवाए होंगे तो और जल्दी वो पक जाता है। तो अभी आपने इसके ऊपर से ना थोड़े से और ingredients का यूज़ करना है। आप गरम गरम biryani के ऊपर थोड़ा सा देसी घी डाल दीजिए, ज़बरदस्त टेस्ट आएगा biryani में। और थोड़ा सा मैं इसके ऊपर से ना जावित्री का पाउडर स्प्रिंकल कर रहा हूँ, ज़बरदस्त फ्लेवर आएगा biryani में। थोड़ा सा ही पाउडर डालना है आपने ऊपर से, ये देखिए। और इसके साथ में आप इसके ऊपर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दीजिए, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ मिंट डालना चाहें ऊपर से मिंट भी डाल सकते हैं। और अब आपने चावलों को ना इस तरह से निकालना शुरू कर देना है। तो जब भी आप biryani में पलटा लगाएं, साइड से पलटा लगाना होता है, बीच में पलटा लगाना है। बीच से पलटा लगा के चावल निकालेंगे टूट जाते हैं। ये देखिए इस तरह से चावलों को चिकन के साथ आप मिक्स कर लीजिए। और एक पीस चिकन का दिखाता हूँ तोड़ के, चिकन पका है या कच्चा है। ये देखिए एक पीस लेना है, इस तरह से तोड़ के देख लीजिए। आप देख सकते हैं चिकन अच्छी तरह से फुल कुक हो चुका है। तो इस तरह से आप चिकन hyderabadi biryani बना के देखिए, ज़बरदस्त टेस्ट आता है। तो वीडियो अच्छा लगेगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.